अस्सलाम वालेकुम students, welcome to my YouTube channel Easy Solutions Of Mathematics। आज की वीडियो में मैं आप लोगों को करवाऊंगी फोरियर ट्रांसफॉर्म की एक और बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट एग्जांपल जो कि पास्ट पेपर्स में आई हुई है और ये बहुत बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट एग्जांपल है। और ये अगर आप कर लेंगे ना तो इससे मिलती जुलती अगर आपको थोड़ी सी चेंजिंग करके भी एग्जांपल आ, आ गई तो आप उसे सॉल्व कर लेंगे। यानी होता है ना कि थोड़ा सा फॉर्म, थोड़ा सा सिर्फ क्वेश्चन को चेंज करते हैं। जैसे पिछले वीडियो में मैंने आपको जो क्वेश्चन पास्ट पेपर का क्वेश्चन करवाया है उसमें भी ऐसे ही था कि सिर्फ वो थोड़ा सा चेंज करते हैं क्वेश्चन को, एक वैल्यू बढ़ा देंगे या एक कम कर देंगे, बाकी सेम मेथड वही होता है। इसी तरह से कोई चार पाँच छः सवाल हैं, अगर आप लोग ये एक क्वेश्चन समझ लेंगे तो उनसे मिलते जुलते जितने भी क्वेश्चन आएंगे ना आप सारे इजीली कर सकेंगे। अच्छा जी, क्वेश्चन इस तरह से है कुछ, ये 2018 के पास्ट पेपर में आया हुआ है बीएस मैथमेटिक्स के पेपर में। और जो बीएस मैथ्स के लिए चीज़ इंपॉर्टेंट होती है वो एमएससी के लिए भी होती है, एमएस के लिए थोड़ा सा ही फ़र्क होता है सिर्फ, लेकिन जो चीज़ें एक तरफ इंपॉर्टेंट होती हैं दूसरी तरफ भी वही होती हैं। Using Fourier transform solve this, यही को हमें एक इक्वेशन दी हुई है। अब ये माइनस लगा के इधर लिखी हो या इक्वल लगा के दूसरी तरफ इसे ले दिया, यानी इधर माइनस के दूसरी तरफ ले जाके इसे प्लस कर दिया जाए, बात एक ही है। अब यहाँ पे दो इनिशियल कंडीशंस दी हुई हैं, u of x zero is equal to sine of x and u का with respect to t derivative x zero is equal to cos of x. तो इन दो के अकॉर्डिंगली इसको सॉल्व करना है। क्वेश्चन बहुत आसान है लेकिन लेंथी है थोड़ा सा, तो सॉल्व करते हैं जिस तरह ये देखें यहाँ पे इन्होंने जो है वो इक्वल के इस तरफ इसे लिखा हुआ था और ये पेपर में एज इट इज़ आई हुई थी तो मैंने वैसे ही लिखी है। अब इसको क्वेश्चन नंबर वन कह लिया, इस वाली को हम लोगों ने क्वेश्चन नंबर टू और इसको थ्री कह लिया। और अब हमने क्या किया है, जो ये साइन है इसको हमने पी ऑफ एक्स कह दिया और कोज है इसको हमने क्यू ऑफ एक्स कह दिया। अब हमने क्या करना है, taking Fourier transform of one we have. पहले हम लोग क्या करते हैं, गिवन इक्वेशन का दोनों तरफ फोरियर लेते हैं, ये हम इसका लेंगे सबसे पहले। फिर हम लोगों ने दोनों तरफ फोरियर लेने के बाद इसके ऊपर वो फार्मूला अप्लाई कर दिया और ये टी था तो इसका डबल डेरिवेटिव बाहर आ गया। उसके बाद ये जो है आ, हम लोगों ने सिंपल इसके ऊपर ये स्मॉल you था तो ग्रेटर you में चेंज हो गया और पोजीशंस चेंज कर दी, इसका सॉल्व करके यहाँ पे आ गया। उसके बाद हम लोगों ने क्या किया, आपको पता है कि आप u of x I t है और ये भी you of x I T है, इसको खाली यू लिख लें या you of x I T T लिख दें, क्योंकि हमें पता तो इतना होता ही है कि फंक्शन किस चीज़ का है। तो ये इधर माइनस क्या है, दूसरी तरफ आके इधर प्लस का हो गया। अब ये हमारे पास जो है इसे हम डिफरेंशियल फॉर्म में डी की फॉर्म में लिख लेंगे, जैसे हम लोग जो है वो मैथमेटिकल मेथड्स के अंदर ऐसे हमने इस तरह की क्वेश्चंस को सॉल्व किया हुआ है। आ, वो जो हम लोग कम उसका सोल्यूशन निकालते थे, एक कम्प्लीमेंट्री और एक सोल्यूशन निकालते थे हम लोग आ, पर्टिकुलर सॉल्यूशन। तो इसको हम D square plus C square x i square लिख लिया इज इक्वल टू ज़ीरो। इसको हम लोगों ने सॉल्व किया तो हमारे कम्प्लीमेंट्री सोल्यूशन से जो सिंपल जनरल सोल्यूशन बनना है, यानी उससे पहले कम्प्लीमेंट्री सोल्यूशन है वो हमारे पास A of E iota C x i t और इसी तरह से बी का भी निकला है। इसको हमने क्वेश्चन नंबर फोर कह लिया। उसके बाद taking transform of two and three, अब वो जो कंडीशंस थी ना हमारे पास, उनका हम लोगों ने जो है वो ट्रांसफॉर्म लेना है। ये थी वो, इसका सबसे पहले हम लोगों ने लेप्लास ट्रांसफॉर्म ले लिया और उसके बाद हम लोगों ने इसका जो है वो लेप्लास ट्रांसफॉर्म ले लिया। ये है पी क्यू के फॉर्म में। पहले इसका लिया, जब इसका लेंगे तो यहाँ पे x जो है वो एक्स आई में ट्रांसफॉर्म हो जाएगा और पी ऑफ एक्स का जब हम लोग लेंगे तो यहाँ x भी एक्स आई में चेंज। इसी तरह से इसके साथ भी होगा, x जो है वो एक्स आई में शिफ्ट हो जाता है सिंपल। यहाँ पे देखें एक्स एक्स आई में चेंज हो गया और ये ग्रेटर you में हो गया। इसी तरह से जब हमने इसका लिया तो एक्स एक्स आई में चेंज हो गया और ये दोनों का ट्रांसफॉर्म लिया जा चुका है। अब हमने क्या करना है, हमारी जो क्वेश्चन नंबर फोर थी, अब हमने इन दोनों को इसके ऊपर अप्लाई करना है। सबसे पहले हम उसमें टी को ज़ीरो कर देते हैं। टी को जब ज़ीरो किया तो हमने ये भी ई की पावर टी जो है, ई की पावर टी था तो टी ज़ीरो किया तो ई की पावर ज़ीरो हो गई, ये भी ई की पावर ज़ीरो हो गई तो ई की पावर ज़ीरो वन होता है। तो ए प्लस बी आ गया हमारे पास। अब हमें पता है कि u of x i zero, ये वाली लेफ्ट हैंड साइड हमारे पास पी ऑफ एक्स आई के इक्वल है, तो हमने इसको पी ऑफ एक्स आई के इक्वल कर दिया इक्वेशन नंबर फाइव से, तो ये दोनों एक दूसरे के इक्वल हो गई, इसे हमने इक्वेशन नंबर सेवन कह लिया। इसी तरह से अब हमने क्या करना है, दूसरी जो कंडीशन है उसे हमें डिफ्रेंशिएट करके अप्लाई करना पड़ेगा। तो हमने क्वेश्चन नंबर फोर को सबसे पहले with respect to t differentiate करना है। विद रिस्पेक्ट टू टी उसको डिफ्रेंशिएट करेंगे हम लोग तो हमारे पास इसका एक्सपोनेंशियल का जब डिफरेंशियल लेते हैं तो विद रिस्पेक्ट टू टी ले रहे हैं ना, तो टी के अलावा जितनी वैल्यू साथ पड़ी है वो मल्टीप्लाई होगी, यहाँ पे मल्टीप्लाई हो जाती है। इसी तरह से इसका माइनस भी नीचे आ जाता है। उसके बाद हम इसमें t is equal to zero put कर देते हैं। जब हम t equal to zero put, t is equal to zero put करते हैं तो ये वाली चीज़ आती है हमारे पास। और अब हमारी ये वाली जो वैल्यू है ये हमारी क्यू ऑफ एक्स आई के इक्वल है, तो इसको हमने क्यू ऑफ एक्स आई के इक्वल लिख देना है। और इधर से हमने अयोटा सी एक्स आई दोनों में कॉमन था लेके ए माइनस बी उसको लिख देना है। बहुत बहुत ज़्यादा आसान है। यहाँ से ए माइनस बी इधर ही रहेगा, दूसरी वैल्यू मल्टीप्लाई हो रही है, दूसरी तरफ जाके वो डिवाइड हो जाएगी। ये आगे हमारे पास क्वेश्चन नंबर एट। अब हमने क्या करना है, क्वेश्चन नंबर सेवन, बेसिकली ये कंडीशंस हमने अप्लाई क्यों की हैं, क्योंकि हमें कांस्टेंट्स की वैल्यू चाहिए, ए की और बी की हमें वैल्यू चाहिए थी। अब हमने ए प्लस बी है तो ए और बी की वैल्यू निकालनी है। यहाँ पे ए प्लस बी है और यहाँ पे हमारे पास क्या है, ए माइनस बी है। तो अब इसको हम साइमल्टेनियसली सॉल्व करेंगे। ये ए माइनस बी वाली है, दोनों को सेवन और एट को जब हमने ऐड किया तो यहाँ पे टू ए आ गया, यहाँ पे पी एक्स आई और ये वैल्यू बन गई। यहाँ पे टू जो है मल्टीप्लाई हो रहा है, दूसरी तरफ जाकर डिवाइड हो गया पूरे के साथ, तो ये हमारे पास ए की वैल्यू आ गई। उसके बाद हमने इसको पुट कर दिया क्वेश्चन नंबर एट में। क्वेश्चन नंबर एट में पुट करते ही हमारी जो वैल्यू है, ये वाली पूरी वैल्यू हमने जब एट में पुट की, यहाँ पे माइनस की थी, दूसरी तरफ आ गई ये प्लस की हो गई इस तरह से। अब हमारे पास ये देखें ज़रा इसको, क्यू ऑफ एक्स आई, ये भी क्यू ऑफ एक्स आई है, ये वन बाई टू है और यहाँ पे सिर्फ वन है, तो इसको भी हम लोगों ने जो है वो Q O X I over iota C X I को कॉमन ले लेंगे, अगर बाहर तो अंदर बचेगा हमारे पास one by two minus one. तो इसको जब आप सॉल्व करेंगे ना तो minus Q X I over iota C X I आ जाएगा, तो ये हमारे पास बी की वैल्यू आ गई। अब हमने क्या करना है, ए और बी की दोनों की वैल्यूज़ आ जाएं। जब वैल्यूज़ आ जाती हैं तो हम उन्हें गिवन इक्वेशन में पुट कर देते हैं। इस इक्वेशन में हमने ए की जगह पे ए की वैल्यू और बी की जगह पे हमने उसकी बी की वैल्यू को पुट कर देना है। अब हमारी जो इक्वेशन निकली थी हमने उसके अंदर ए इक्वेशन नंबर फोर के अंदर ए की वैल्यू भी पुट कर दी है, बी की वैल्यू भी पुट कर दी है। अब हमारे पास ये एक इक्वेशन आ गई। सबसे पहले हम लोग इक्वेशन निकालते हैं फोरियर लेके, उसके बाद हम उसकी इनिशियल या जो बाउंड्री जितनी भी कंडीशंस दी होती हैं वो अप्लाई करके कांस्टेंट की वैल्यूज़ निकालते हैं। कांस्टेंट की वैल्यू जो है ए बी यहाँ पे था फोर में, उनकी वैल्यूज़ हमारी ए भी निकल आई तो हमने उसके अंदर पुट भी कर दी। अब हम लोग क्या करते हैं, ग्रेटर you को स्मॉल you में दोबारा से शिफ्ट करवाते हैं और एक्स आई को दोबारा एक्स में कर देते हैं, यानी हम उसका ट्रांसफॉर्म इनवर्स लेते हैं। ये तो फोरियर की वैल्यू है, तो अब इसके ऊपर ऑलरेडी फोरियर है, तो उस फोरियर को ख़त्म करने के लिए हमें फोरियर इनवर्स लेना पड़ेगा, यानी ये F of U into X T, इसका मतलब ये है ये। तो हम इस एफ़ को ख़त्म करने के लिए इसके साथ एफ़ इनवर्स लगाना पड़ेगा, तो दोनों को फोरियर इनवर्स लेंगे। अब जब हमने इसके ऊपर फोरियर इनवर्स अप्लाई किया, वन बाई टू आ गया। उसके बाद इस पूरी इस पूरी वैल्यू के ऊपर फोरियर अप्लाई होगा। फोरियर का फोरियर का formula one over square root two pi minus infinity से प्लस इन्फिनिटी, और ये पूरा वैल्यू जो है, पूरी वैल्यू हमारे पास एफ ऑफ एक्स ट्रीट होगी, ये पूरा एफ ऑफ एक्स ट्रीट होगी। उसके साथ हमारे पास एक्सपोनेंशियल की पावर जो होती है वो आएगी और साथ आएगा डी एक्स आई, क्योंकि इन्वर्स की बात हो रही है। अब इसमें जब ये पूरा हमारा जो है वो एफ ऑफ एक्स के तौर पर ट्रीट होगा तो ये एक अलग वैल्यू है, ये एक अलग वैल्यू है, तो इसके ऊपर अलग से फोरियर का फॉर्मूला अप्लाई हो गया और इसके ऊपर अलग से हो गया, और उसके साथ ये वाली वैल्यू जो है दोनों के अं-, आ, अंदर ये हमारे पास फोरियर के फार्मूले की है। होपफुली आप लोगों को नज़र आ रहा होगा। अच्छा, थ्रू आउट वीडियो में कोई चीज़ अगर आपको कोई पॉइंट क्लियर नहीं हो रहा या बोलते हुए मेरी समझ नहीं आ रही तो आप मुझसे कमेंट सेक्शन में फ्रीली पूछ सकते हैं, मैं आपके क्वेश्चन का लाजमी जवाब दूंगी।
और अगर वीडियो पसंद आए आ जाए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर किया करें ताकि मुझे मोटिवेशन मिल सके मज़ीद वीडियोस बनाने के लिए और अपने फ्रेंड्स के साथ भी ज़्यादा से ज़्यादा मेरी वीडियोस को शेयर किया करें। अच्छा जी, नेक्स्ट देखते हैं अब। अब इसमें भी एक्सपोनेंशियल है, इसमें भी एक्सपोनेंशियल है, दोनों की बेस सेम है, पावर्स को कर देते हैं ऐड। पावर्स को ऐड करने के बाद जो जो वैल्यू कॉमन होगी उसको हम लोग ऊपर कॉमन ले लेंगे। तो यहाँ पे इधर भी हम लोगों ने एक्सपोनेंशियल की पावर्स को ऐड कर दिया और इसके बाद यहाँ से माइनस आयोटा एक्स आई को कॉमन ले लिया और यहाँ से हम लोगों ने क्या किया है, माइनस आयोटा के को कॉमन ले लिया। अच्छा, ये अब हम लोगों ने मज़ीद उसको अंदर मल्टीप्लाई भी साथ ही करवा दिया है। जैसे इसकी बेस सेम थी तो पावर्स को ऐड किया, पावर्स में से जो कॉमन आ रहा था वो कॉमन लेने के बाद इस वाली वैल्यू को पहले इसके साथ मल्टीप्लाई करवाया, फिर इसके साथ करवाया। इसी तरह से दोनों की बेस सेम थी, पावर्स को ऐड करने के बाद पहले इसके साथ करवाया और फिर इसके साथ मल्टीप्लाई करवा दिया। तो इस तरह से ये चार सेक्शंस में बन जाएगा हमारे पास। कुछ इस तरह से बहुत ज़्यादा आसान है, इसमें मैं बहुत ज़्यादा डिटेल में भी नहीं जा रही, हालांकि मैं डिटेल्स भी बता रही हूँ साथ साथ। अब हमने इस पूरे को हम लोग क्या लिख सकते हैं, अब यहाँ पे आप लोग देखें पी ऑफ एक्स आई है, अगर एफ ऑफ एक्स आई होता तो हम लोग इसको कहते हैं कि ये फोरियर ऑफ, यानी ये f of x minus c t है। ये फोरियर इनवर्स में हमारा फंक्शन क्या होता है। अच्छा, ये मैंने लिख दिया फोरियर का फार्मूला। अब देखें यहाँ पे एफ था तो हम इसे एफ ऑफ एक्स लिखेंगे, लेकिन यहाँ पे क्या है, पी है, तो हम इसे कहेंगे ये p of x minus c t है। बाकी देखें साथ आप लोग, आ, अगर ये एफ ऑफ एक्स है तो अंदर पूरे फंक्शन में यहाँ पे एक्स ही है, लेकिन यहाँ पे देखें यहाँ पे क्या है, एक्स की जगह पे एक्स माइनस सी टी है। यहाँ पे ये भी एक्स आई का फंक्शन है, लेकिन यहाँ पे एक्स की जगह पे क्या है, एक्स माइनस सी टी है, तो इसका मतलब है ये p of x minus c t का फंक्शन है। वन बाई टू एक्स्ट्रा था, बाकी सारा पूरा ये फार्मूला बन रहा है, तो हमने इस फार्मूले को बंद कर दिया। इसी तरह से यहाँ से इस पी का भी इसी तरह से फार्मूला बन रहा है एज it is. यहाँ पे भी एक्स की जगह पे एक्स प्लस सी टी है ये, तो हमने p of x plus c t लिख दिया साथ वन बाई टू, और इसका क्यू और इसका क्यू दोनों को हम लोगों ने जो है यहाँ पे इसी तरह से लिख लिया है। अब हम लोगों ने क्या किया है, अब इस क्यू के अंदर क्या है हमारे पास, q of x i over one iota c x i, ये कॉमन आ रहा था आ, तो आ, दोनों में सेम था, तो हम लोगों ने इसको बाहर कॉमन निकाल लेना है, बल्कि इसको क्यू ऑफ एक्स आई को ही कॉमन निकाला, इसको भी चाहे निकाल लें आप लोग, हमने सिर्फ इसको निकाल लिया, साथ one over two square root two pi था, इसको भी निकाल लिया। अंदर अब हमारे पास ये ऊपर एक्सपोनेंशियल की पावर्स हैं, इसको हमने क्वेश्चन नंबर नाइन कह दिया। अब आप लोगों ने ध्यान से देखना है। अब हम लोगों ने एक हमें पता है कि बट Q of x is equal to one over square root two pi minus infinity से प्लस इन्फिनिटी। अब ये देखिए, अभी अभी ऊपर फार्मूला मैंने लिखा है, यहाँ पे स्मॉल इनवर्स में क्या होता है, यहाँ पे स्मॉल एफ होता है और यहाँ पे क्या होता है, ग्रेटर एफ होता है। यहाँ पे भी हम लोगों ने इसको अकॉर्डिंगली क्यू लिखा है, यहाँ पे स्मॉल क्यू है और अंडर क्या है, ग्रेटर क्यू होगा अगर बाहर है, क्योंकि हम लोग सारा काम इनवर्स में ही कर रहे हैं। और आगे हमने वैल्यू, अब हम इसको क्यों ले रहे हैं, इसको हम खुद से ले रहे हैं, अभी ये ऊपर से नहीं आ रहा, ये यहाँ तक ख़त्म। आगे नेक्स्ट से हम लोगों ने खुद से क्यू ऑफ एक्स का एक फंक्शन लिया है फोरियर में, यानी एफ ऑफ एक्स की जगह पे हमने क्यू ऑफ एक्स ले लिया, सिंपल। अब हमने इसके ऊपर एक लिमिट अप्लाई करनी है, एक्स माइनस सी टी से x plus c t q of x d x, हमने इसके ऊपर इस पूरे फंक्शन के ऊपर कर दी अप्लाई। अप्लाई करने के बाद अब साथ डी एक्स भी किया है हमने, विद रिस्पेक्ट टू एक्स की है ना, लिमिट्स भी विद रिस्पेक्ट टू एक्स थी और जो डिफरेंशियल है यानी इंटीग्रेशन है वो विद रिस्पेक्ट टू एक्स ही है। तो ये डी एक्स ये ये इसके ऊपर अप्लाई कर दी। अब आप लोगों ने देखना है कि जो एक्स वाले फंक्शन है ज़ाहिर है वही इसी इंटीग्रल के अंदर आएंगे, और आपको ये भी पता है कि इंटीग्रेशन जो है वो एक्सचेंज भी हो जाती है, यानी अंदर अब हमारी माइनस इन्फिनिटी से प्लस इन्फिनिटी है और डी एक्स आई है, तो बाहर जो है वो एक्स वाला और डी एक्स है, तो इनको हम लोग चेंज कर सकते हैं। अब इन्फिनिटी वाली को हमने बाहर निकाल लिया और ये वाली एक्स वाली को हम अंदर ले गए हैं। इसी तरह से जब ये दोनों चेंज हुए हैं तो ये दोनों की पोजीशन भी चेंज होगी। तो अब डी एक्स वाले जो इंटेग्रल है उसके अंदर सिर्फ एक्स वाला फंक्शन आएगा क्योंकि विद रिस्पेक्ट टू एक्स काम हो रहा है। यहाँ पे सिंपल एक्स वाला फंक्शन आ गया अंदर। अब हम लोगों ने सिर्फ इसकी इंटीग्रेशन करनी है। अब इसकी इंटीग्रेशन किस तरीके से होगी, हमें पता है इंटीग्रेशन में क्या, अगर आगे वैल्यू के उसका डेरिवेटिव पड़ा हो उसकी पावर का, तो वो जो है ख़ुद ब खुद ही आ जाती है। अब इसके अंदर क्या होगा कि इसकी पावर में हमारे पास एक्साई अयोटा और एक्साई एक्स्ट्रा है। अयोटा एक्साई यहाँ पे होने चाहिए थे, अगर हम इसका डिफरेंशियल है माइनस अयोटा एक्साई होना चाहिए था, तो हम लोग क्या करते हैं मल्टीप्लाई और डिवाइड करवा लेंगे और उसके बाद आप लोगों को इंटीग्रेशन करनी आती है। इंटीग्रेशन करने के बाद हम लोगों ने इसकी upper limit minus lower limit करने के बाद इंटीग्रेशन लेंगे तो डिवीजन में डिनोमिनेटर में ये आ जाएगा और upper limit minus lower limit की है, हमने अपर लिमिट पुट की फिर लोअर लिमिट पुट की है और तो हमारे पास ये आ गया। उसके बाद हम नेक्स्ट यहाँ पे अब ये हमारे पास निकल आया यहाँ तक। उसके बाद हमने क्या किया, हम लोगों ने दोनों तरफ ये लेफ्ट हैंड साइड में नहीं थी लिख रही, लेफ्ट हैंड साइड पे यही सारी चीज़ थी ना। अब हमने वन ओवर सी से यहाँ पे क्या किया है, मल्टीप्लाई करवा दिया। वन ओवर सी से जब हमने मल्टीप्लाई करवाया यहाँ पे भी तो अंदर वन ओवर सी हो गया, आ गया वन ओवर सी। अब नेक्स्ट स्टेप में हम लोगों ने क्या किया है, सिंपली कुछ भी नहीं है, वही लिखा हुआ है। अब हमने इस ये सारा आ गया। अब ये देखें क्या ये इक्वेशन नंबर नाइन में जाते हैं जहाँ पे पहले हम लोग थे, ये पूरी चीज़ इक्वेशन नंबर जो नाइन है ये इसको नाम दिया, ये पूरी चीज़ देखें, ये पूरा का पूरा इंटेग्रल जो है क्या ये यही चीज़ नहीं बन गई, यही चीज़ है ना। तो इस पूरी चीज़ की जगह पे हम लोग इसको पुट कर देंगे क्योंकि ये चीज़ जो है इसी के बराबर है। तो अब हमने क्या किया, यहाँ इक्वेशन नंबर नाइन के अंदर इस पूरे इंटीग्रल की जगह पे नाइन में हमने ये ये वाली वैल्यू पुट कर दी और ये वाली वैल्यू पुट कर दी अब हम लोगों ने। उसके बाद अब हमें पता है कि पी ऑफ एक्स क्या है हमारे पास, साइन है, और क्यू क्या है हमारे पास, कॉज है। क्योंकि अब इनको आ, क्योंकि सारा जो है वो जनरल तरीके से चल रहा था तो हम लोगों ने इसको पी और क्यू कह लिया। अब यहाँ पे P of x minus C T है, पी ऑफ एक्स को put given P of x है लेकिन हमने पुट क्या करना है एक्स माइनस सी टी, तो यहाँ पे हम एक्स की जगह पे एक्स माइनस सी टी और यहाँ पे एक्स की जगह पे एक्स प्लस सी टी इसको पुट कर देंगे। इसी तरह से क्यू ऑफ एक्स जो है वो कॉज है तो हमने यहाँ पे कॉज लिख दिया, सिंपली कुछ भी नहीं किया। उसके बाद हम लोगों ने इसके फार्मूले खोले हैं, sine alpha cos beta minus cos alpha sine beta, ये आपको पता ही है फार्मूलाज हम लोग करते आ रहे हैं। और इसी तरह से हम लोगों ने इसको भी alpha sine alpha plus beta का फार्मूला खोल लिया। उसके बाद ये वाली दो वैल्यूज़ आपस में कैंसिल होगी, ये वाली और ये वाली वैल्यू बच जाएंगी। इसी तरह से हम लोगों ने इसकी इंटीग्रेशन ले ली, कॉज की इंटीग्रेशन क्या होती है, साइन, अपर और लोअर लिमिट हो गई इसकी भी। अंदर हम लोगों ने क्या किया, सिंपल ये दोनों टू हो गए और इस टू को बाहर वाले टू से कैंसिल कर दिया। इसके साथ भी अंदर जो है इसकी upper limit minus lower limit की, और इसके साथ यहाँ पे जो है वो बल्कि one over two I think, हाँ इसके साथ था ही नहीं, यहाँ तक ब्रैकेट में था वन ओवर टू, ये दोनों प्लस हुए तो टू हो गए और टू टू से कैंसिल, और ये वाली वैल्यू में upper limit minus lower limit कर दिया, सिंपली कुछ भी नहीं किया। अब सेम आप इसमें भी जिस तरह ऊपर खोला है यहाँ पे हम लोगों ने, यहाँ पे ऐसे ही आप लोग यहाँ पे साइन और कॉज की जो है उसको फार्मूलाज को साइन अल्फ़ा प्लस बीटा और कॉज अल्फ़ा प्लस बीटा का फार्मूला खोलेंगे तो आप लोगों के पास ये वैल्यू आ जाएगी। ये सिर्फ टी है, सॉरी टी नहीं है एक्स है, लिखते हुए I think गलती हो गई, साइन ऑफ एक्स। अच्छा सॉरी स्टूडेंट्स, ये लिखने में आ, वो मैंने सही लिखा हुआ था, साइन ऑफ सी टी है ये, साइन ऑफ सी टी। ये आप लोग सॉल्व खुद करेंगे क्योंकि वो बहुत ज़्यादा लंबा हो जाएगा अगर मैं करूँगी तो। ये सॉल्व करेंगे तो ये sine of C T cos of two आ जाएगा, ये एलसीएम ले लेंगे, यहाँ पे सी इसके साथ आ जाएगा और ये वाली वैल्यू हो जाएगी और वन ओवर सी बाहर लिख देंगे और ये हमारे पास यहाँ पे इसका आंसर बन गया है। इस तरह की और भी दो चार एग्जाम्पल्स हैं बुक के अंदर, वो भी सेम एज it is है। आप लोगों ने ये मेथड अगर समझ लिया, इसको एक दो दफ़ा प्रैक्टिस कर लेंगे तो आप लोगों के लिए बिल्कुल भी मुश्किल नहीं होगी उन क्वेश्चंस को सॉल्व करने के लिए। देखें सेम है, सिर्फ ये बाउंड्री कंडीशंस वगैरह चेंज होंगी, लेकिन इनमें सबसे ज़्यादा जो इंपॉर्टेंट एग्जांपल थी ना वो यही थी जो 2018 के पेपर में आई हुई है। तो जो होती है इंपॉर्टेंट एग्जांपल्स होती हैं वो तो आठ नौ साल बाद भी रिपीट हो जाती हैं, तो वो मैंने आपको करवा दिया। होपफुली आपको समझ आई होगी। स्टिल इस वीडियो से रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन है तो आप मुझसे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने फ्रेंड्स के साथ ज़्यादा से ज़्यादा मेरी वीडियो को शेयर करें। Thank you so much.